केंद्र सरकार से मिली मंजूरी के बाद 428 करोड़ रुपए की लागत से बिहार के बक्सर से वाराणसी के बीच वैकल्पिक मार्ग के रूप में 45 किलोमीटर लंबे सड़क का निर्माण किया जाएगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की अस्थायी वित्त समिति द्वारा मोहनिया रामगढ़ चौसा के बीच 45 किलोमीटर लंबी सड़क एनएच 319 ए को मंजूरी दे दी गई है। इस हाईवे पर दो बाईपास, पहला बक्सर चौसा सड़क के हिस्से में तथा दूसरा मोहनिया में तीन किलोमीटर लंबाई में बनाया जाएगा। नवघोषित एनएच 319 ए का निर्माण दो लेन के रूप में 45 किलोमीटर लंबा किया जाएगा तथा सड़क पर दो बड़े व नौ छोटे बड़े पुलों का निर्माण भी किया जाना है। बीते मंगलवार को पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने कहा है कि इस सड़क के निर्माण से कैमूर ज़िले के कई क्षेत्रों में विकास की रफ्तार तेज होगी। फ़िलहाल यह सड़क इंटरमीडिएट लेन की है, इसलिए इसे दो लेन हाईवे के रूप में विकसित होने से इस सड़क पर वाहनों के आवागमन की रफ्तार भी तेज होगी। वैसे यह सड़क पीएम पैकेज 2015 का भी हिस्सा है। तो वहीं आपको बता दें, बक्सर चौसा वाराणसी नए फोर लेन पथ का अलाइनमेंट 29 किलोमीटर हिस्सा बिहार में पड़ता है तो बासठ किलोमीटर हिस्सा उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इसके बन जाने से पटना से वाराणसी की दूरी मात्र 225 किलोमीटर रह जाएगी, जो पटना मोहनिया वाराणसी की तुलना में लगभग 30 किलोमीटर कम हो जाएगी। तो वहीं बरौनी और मुजफ्फरपुर के बीच बछवाड़ा और दलसिंह सराय से गुजरने वाली दो लेन की सड़क को भी जल्द ही फोर लेन की सड़क में बदल दिया जाएगा। सड़क निर्माण विभाग के मुताबिक मोकामा से मुंगेर के बीच की सड़क एक ग्रीनफील्ड परियोजना है, जो मनोहरपुर और लखीसराय से होकर गुजरेगी। इस परियोजना के तहत मनोहरपुर से सरमेरा के बीच 20 किलोमीटर फोर लेन सड़क का निर्माण किया जाना है। मनोहरपुर से सरमेरा के बीच फोर लेन की सड़क बनने से लोग बक्सर से मिर्जा चौकी के बीच आराम से यात्रा कर सकेंगे।